प्रिये चात्रों नमस्कार आज हम लोग चाले करेंगे प्रस्टनावली टू के तो आए पढ़ते हम लोग प्रस्टनावली टू के अगर जो बचे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं वो सब्सक्राइब कर ले और जो सब्सक्राइब किये हैं उनको दिल से किये पहरा सवाल क्या और लोह काँ क्यों पहला सवाल है हम रोग कि इतना हमें वाई minimum से भाग सेंशफल होगा किसल किन komt आरफ चमें बताऊंग आप लोग को पहरा किब्लाइज वाई माइनस मिल्थ परकिल्यय नहीं होगा देखी ये-1 से भाग धीन मैंनस वन को 0 को 0 देखा दी इंगे वाई-बराभर जीतना निकलेगा वाई-बर डावदु देखिए हमाय की कि जगापर कितना रख देंगे एक प्र पार फोर मारेस तेरी वाय की जगापर कितना हमggECHा एक रखेंगे है स्कॉर है पलस टू वाय की जगापर एक पलस वन अब यह कितना हो जाएगा हम लो का आउज मतलब एक माईनस एक काई स्क्वायर एक होता है तीन एक में कितना हो जाएगा तीन अब ये कितना हो जाएगा दू एक में दू पलस एक अब ये क्या होगा हम लोगों का एक दू एक तीन एक कितना हो जाएगा चार चार माइनस तीन बराबर कितना हो जाएगा एक यानिया सेश्पल कितना होगा अम लोगों का एक होगा यह क्या होगा अम लोग का पहले का इन्स अबर हो गया हम तो विडियोस हानत तक देखें जिससे की डिन्री अटों आप लोगों को समझ में आए अगर विडियो सूरू में छोड़कर भाग जाते वेडियो देखे उसके बाद 10 मिनट साम को देखे इस तरह क्या करें खतम करें लगा कर तो आगे सवाल अम लोग का बढ़ते हैं प्रस्ष्ट नमर 2 इसमें का देखिए टूके का चालू हुआ है इसमें का पहला सवाल लग गया दूसरा सवाल मैं बताने जा रहा हूं दूसरा सवाल क्या है इतना का गुड़न खंड है तो क्या करेंगे अम लोग इसका गुड़न खंड करेंगे अब अब देखिए इसका गुड़न खंड कैसे होगा अम लोग का एक्स प्लस वाई का होल क्यूब इसमें से माइनस कामन है माइनस कामन कर लेंगे क्या बचेगा एक्स प्लस वाई दोनों में माइनस है दोनों में से माइनस कामन करेंगे तो दोनों क्या हो जाएगा प्लस अब देखिए दोनों फक्सनों में क्या कामन है दोनों फक्सनों में एकष के एकस प्लस वाई का अब यहां क्या बचीति आपका हमविन वाही का होल स्कॉायर मांवल यहां क्या बचेगा मौ स्कॉइब का हम्हान आप देखिए वन बचाय तो वन घंशी लिख सकते हैं उनके स्कॉयर नईacia कि यह स्ग्वायर हैं में इसको इसा सशहा लिखना है Becky ज्स लगा कितना हम व्लोग का एक प्लुस, व्लोस बी की ज्स लगा पर क्या रखेंगे हम लोग, एकॉ स्वाई और वी की जगा पर क्या रखेंगा हम लोग वन यह क्या होगे हम लोग का एंसर हो गया तीन वह गुड़ज तो इस परकार क्या हुए यह हलुगा आई यह अगला सवाल पड़ते हैं आप देखिए प्रोस्ट नंबर तीसरा इसमें क्या है कि ऐसा दे दिया गया है एक खाला नंबर कोषिच्चन उसे में सेवह करना है क्या करेंगे जिससे भाग देना रहेगा उसे क्या करेंगे पहले जीरो देखाएंगे उसका मान निकल लेंगे यहां से यकस का मान कितना गमलों का माइनवस वन है इधर आएगा तो क्या हो जाएगा प्लस one अब देखिए मरत वरन निकल गया क्या करेंगे समिकर्ण में रख देंगे अब देखिए उसमें तो सेस्फ़ल बता और लेकिन इसमें क्या करना की का मान निकलना है अगर किसी भी चीज का मानी कलना रहे है कि भी कोई आछर के तो क्या करेंगे फिर इस फक्षन को 0 देखा देंगे अगर मान नहीं निकाल रहे कोई देगा किसे फल ग्याद किजिए तो इसको 0 नहीं देखाते हैं और कहता है कि मान निकालना है तो क्या करेंगे इसे 0 देखाएंगे कहेगा सेस्फर कितना बचेगा तो इसे 0 नहीं देखाएंगे इस फक्षन को तो मान निकालना है तो क्या करेंगे इसे 0 देखा दीजिए 4x3 पलस 3x2 माइनस 4x प्लस 1 4x प्लस k इकवल टू 0 अब देखिए 0 देखा दिये क्यों 0 देखा है क्यों कि इसमें मान निकलना है X की जब पर क्या रखेंगे 1 जहाँ जाए X से वहाँ वहाँ क्या रखेंगे हम लोग 1 अब देखिए 4 X की जब पर 1 प्लस K बराबर 0 एक की होता है एक कितना ही भी बार कि क्या होता है एक होता है चारे कमी कितना हो जाएगा चार यह क्या हो जाएगा एक की स्क्वाइर एक होगा तीने कमी कितना हो जाएगा तीन चार एका में कितना हो जाएगा चार प्लस के बराबर कितना हम लोग का जीरो अब देखिए प्लस चार से माइनस चार क्या हो जाएगा किनसील हो जाएगा यह जोड कर घटा भी देते तो क्या बसता हम लोग का तीन ही बसता तीन पलस के बराबर क्या हो जाएगा जीरो के बराबर क्या हो जाएगा अम लोग का पलस तीन ही तरह आएगा तो माइनस तीन के का मान कितना निकल गया हम लोग का माइनस तीन यही क्या हो गया हम लोग का एंस्वर हो गया अगर वीडियो समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और अधिक से अधिक दोस्तों को बताएं कि इस चैनल पर अशी पढ़ाई होती है तो आईए अगला सवाल पढ़ते हैं अब देखिए चौथा सवाल चौथा सवाल क् इसमें भी गयाद करना है तो सेस्फल गयाद करना रहता है तो क्या करते हैं इसे पहले जीरो देखाते हैं और जीरो देखा अगर क्या करते हैं मान निकालेंगे अगर वाई माइनस बन देता तो य कमान निकालते मान निकल गए यह फिर क्या करते हैं इसमें रखते हैं और स उसका मान निकाल लिए तो क्या करेंगे जीरो देखा देंगे सेम तीसरे नमबर में बताएं तो इसे हल कर देगा घर पर और मैं हिंट देगा हूँ यह तो लगभग में हो जाएगा कोई दिगर नहीं है अब देखिए सवाल नमबर पांचवा का मैं क्या कर रहा हूँ पहला या और तीसरा छोड़ दे रहा हूँ क्योंकि यह असान असान है सेस्फल ग्याद करना है करना इसमें भी तो क्या करेंगे हम लोग दूसरा या और चउथा क्या करेंगे हल करेंगे क्योंकि यह थोड़ा स अलग है थोड़ा सा डीफरेंट है क्या करेंगे दूसरा को हल कर रहे हैं प्रस नबर पांच बाका दूसरा देखिए एक माइनस वन बाइटू क्या है इसका गुड़न खंड है तो क्या कर भाग दिया जा रहा है मने इतना इस सब से तो क्या से सफल बचेगा इसमें का दो करेंगे तो क्या हुजाएगा माइनस एक से बराबर कितना गया वन बाइटू आब क्या करेंगे यही समी合ंकर नंगे से सफल करना रहता है ता इसे क्या करतें जीरो नहीं देखाते हैं, अब मान रख दीजिए, X की जब पर क्या रखेंगे 1 by 2 जहाँ-जहाँ X से वहाँ क्या रख दीजिए 1 by 2 देखिए, X की जब पर 1 by 2 का Q पलस 3x squared है 3x की जब पर 1 by 2 का squared फिर क्या है? 3x 1 by 2 पलस 1 है अब क्या करेंगे हम लोग इसमें देखिए P 1 by 2 equal to 1 by 3 का cube करते तो कितना हैगा हम लोग 1 by 3 का cube 1 by 2 का cube करेंगे तो cube मने होता है तीन बार गुड़ा 1 एक में 1 एक में 1 दूदुना के 4 दूदुना के 8 एक बटा 8 हो जाएगा ये ये कितना होगा 1 by 2 का square केतना हो जाएगा 1 एक में 1 अदुदुना केतना हो जाएगा 4 एक बटा 4 होगा एक बटा 4 का तीन में गुड़ा करेंगे तो का होगा तीन बटा 4 थोड़ा सा डायरेक यहां कर रहा हूं केवल multiply गुड़ा वाला फक्सन 60 में कर रहा हूं इससे कोई दिकत नहीं होगे आप लोग को पलस तीन एक में तीन अब अब अटे में क्या हो जाएगा 2 पलस ये कितना है 1 अब कितना हो जाएगा में पी 1 by 2 इक्वल टू कितना हो जाएगा आठ चार दू और नीचे क्या है यां कुछ भी नहीं तो एक बना लेंगे आठ चार दू एक का लोसा कितना हो जाएगा आठे होगा क्या करेंगे LC हम ले लिए नीचे वाला से भाग देते हैं और जितना आता उसका उपरला में गुड़ा करते आठ से आठ में भाग देंगे तो एक बर जाएगा एक का एक में गुड़ा करेंगे तो एक के होगा पलस चार से भाग देंगे आठ में तो दू बर जाएगा दू का तीन में गुड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा दू तिया है छे दूसे भाग देंगे आठे में तो कितने बर जाएगा हम लोग का चार बर जाएगा चार का उपरला में गुड़ा करेंगे तो चारतियाई 12 एक से आठे में भाग देंगे तो आठे बर जाएगा आठे कमें कितना हो जाएगा 8 अब इसे क्या कर देंगे जोड देंगे जोड़ेंगे तक क्या होगा हम लोग का P1 by 2 इकोल टु कितना हो जाएगा बाला यथ ठीज, लगा थीज आप बीश, चप्वी, चप होगीशक, 27, 27 बटा में आठ क्या हो जाएगा मैं इसका सिस्पल हो जाएगा और यहां ही क्या हो जाएगा हमुगो का इसरो हो जाएगा तो आए है इसमें दो समेर मैं बताने के लिए कर था ये दूसरा ये और चाह था चाह था मैं आप लोगो को बता देरा हो देखिए हमुद से क् ear प्लस्ट तो एक तो पहले जितना से भाग देते हैं उससे क्या करते हैं हम लोग उसको 0 देखाते हैं X का मान निकालते हैं X का मान कितना होगा हम लोगा प्लस 5 इधा जाएगा तो क्या होगा माइनस 5 X बराबर क्या निकलेगा हम लोगा माइनस 5 बटा 2 X से बराबन निकल गे कितना हम लोग माइनस 5 बटा 2 क्या करेंगे यह इस समीकरण में रख देंगे देखिए यह हम लोग का समीकरण है इसे क्या करें लिख दिये हैं अब इसमें रखेंगे X की जब माइनस 5 बटा 2 जहां जहां X से वहां क्या रख देंगे 5 बटा 2 तो अब देखिए यहां से क्या हो सब आता है आतर चार भाए गुड्णा ओता है तो-king- और-विद्वाभरई होती तिए उतनी सब भलक करेंगप ईयु क्या होता है। आप सब्सक्राइद आतर होता है अनुदक निले को सब्सक्राइद आतर होती什麼 का माइनस में करेंगे कितना हो जाएगा माइनस पाचीस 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 कितना हो जाएगा एक सो पाचीस बट्टे में दू का तीन बार गुड़ा करेंगे ते कितना हो जाएगा आठ अब देखिए पाचीस का माइनस में करेंगे क्या हो जाएगा माइनस लेकिन कितना हो पाचीस का तीन में गुटा करेंगे कितना हो जाएगा अब देखिए पाच्ई सका मायनस मेंगो करेंगे माइद स्टीनत लेhesket करेंगो हो केमे अब यहां भी क्या करेंगे कीतना हो ऑ अब यह कितना हो जाएगा हम लोग का कि आठ चार दू एक कालासा आठ हो गया आठ से भाग देंगे आठ में तो एक बर जाएगा यह कितना हो गया एक सो पचीस चार से भाग देंगे आठ में तो दू बर जाएगा और दू का उपरला में उड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा डाओ आठे का में कितना हो जाएगा आध अ अब देखिए क्या करेंगे हम लोगurança माइनस वाला को जोड़ दयंगे और प्लस प्लस वाले को जोड़ दैंगे माइनस 125 और माइनस ये 60 माइनस माइन जुड़ता है माइनस ही लिखाता है 0 में 5 जुड़ेंगे 5 6 में 2 जुड़ेंगे कितना हो जाएगा 8 और ये 1 1500 में 8 जुड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 108 और नीचे क्या है हम लोगों का 8 है क्या हो जाएगा हम लोग का गाटा देंगे पंदर में से आट गटे का कितना होगा साथ और साथ में से पांच गटे का कितना होगा दू एक में से गटे का क्या होगा जीरो जो अधिक रहता है उसके आएका चीन और बटे में आठ यह क्या हो जाएगा हम लोग का सिसफल हो जा अब देखिए प्रस्ण नमबर छोगा क्या करना इसमें थोड़ा सा ध्यान से देखिए एक सवाल बताने के बाद मैं इसमें कई भी सवाल नहीं बताने वाला हूं इसे द्यान से समझ जाएगा क्या कर लेंगे आप लोग सभी सवाल लागा लेंगे अब कैसे लागा लेंगे समझेंगे देखिए को राया कि GXPX का गुड़न खंड है क्या GXPX का गुड़न खंड है जब X-PX का अगर इतना मान रखने पर इसे में अगर जीरो आ जाता है तो क्या गुड़न खंड है GXPX का अगर इतना का मान रखने पर इतना में अगर जीरो नहीं आता है तो क्या अगर अगर को इसे रखते थे पीछे सवाल कर चुके हैं सेम टू सेम वैसा ही रखेंगे हम लोग अब देखिए X प्लस 1 बराबर क्या करेंगे हम लोग 0 रखेंगे X प्लस 1 को 0 रख दीजिए X बराबर क्या निकलेगा हम लोग का प्लस 1 है इधर जाएगा तो माइनस 1 एक से बराबर माइनस वन इस समीकरण में रख देंगे अब देखिए समीकरण क्या है हम लोगा पी अक से एक सी जब पर कितना हम लोगा माइनस वन अगर जीरो आ जाता है तो गुड़न खंड होगा जीरो नहीं आएगा गुड़न खंड नहीं होगा क्या बगा हम लोगा समेगर क्या है टु रे एक सी जाप पर माइनस ब्वन चार एक सी जाप पर माइनस ब्वन पलस चो अब क्या करेंगे हम लोग दिहान से देखिएगा P minus 1 equal to 2 minus 1 का Q 3 बार गुड़ा करेंगे तो Q मने क्या होता है 3 बार गुड़ा minus का minus में गुड़ा करेंगे plus plus का minus में करेंगे minus 1 का में क्या होता है 1 1 का कितना भी गुड़ा करें कितना भी भाग करेंगे तो क्या होता है 1 की होता है यानि यह क्या हो जाएगा एक अब देखिए यहां सा थोड़ा सा मिश्टेक हुआ है हम लोगों से कहां मिश्टेक हुआ है कि माइनस वन का क्यूब क्या होता है माइनस वन होता है यहां माइनस नहीं लिखे हैं इसके लिए मापी चाहता हुँ आप लोगों से अब देखिए 2 एका में क्या हो जाएगा माइनस दू माइनस माइनस वाला जुटता है और माइनसी लिखाता है दू चार कितना हो जाएगा 6 और यह प्लस 6 कर जाएद कीतना व्नों बाद MOLE का zero जीरो आ गया जब जीरो आ गया तो क्या लिखेंगे याक सबिक्स कर दो अगर जीरो को छब खोड़े कर कोई को भी संदिते माइनस में या प्लस नहीं क्या लगी तो हैट तो लिखेंगे GX, PX का गुणन खंड है, PX का गुणन खंड है, यह क्या हो गया हम लोग का, इनसवर हो गया, इसमें का सारा प्रस्णाफ लोग लगाईएगा, कि तीन चार्ठो है, कोई वी हार्ड नहीं है, केवल इसको 0 रखना है, GX का मान का 0, और जीतना आएगा X का मान वो समिकन में रख देना है, अगर 0 आ जाता है, तो क्या हम लोग का, गुणन खंड है, 0 नहीं आता है, कोई भी संख्य 0 को छोड़के आ जाता है, तो गुणन खंड नहीं है, क्या हो गया है, अब देखिए प्रस्ण नमबर 7 अबा, क्या करना इसमें, कि एक गुणन खंड X minus 1 है, क्ये का मान गयात करना है, इस फक्सन का इक गुणन खंड क्या, X minus 1 और क्ये का मान गयात करना है, जब मान गयात करना रहता है, तो दुनों फक्सन को 0 देखाते हैं, और हल कर देते हैं, क्या करेंगे, X minus 1 को 0 देखाएंगे, X minus 1 बराबर 0, X बराबर क्या निकलेगा, minus см 1 को इदर करेंगे तो प्रस वन हो जाएगा एक से बराबर निकल गया हम लोग का प्लस वन अब देखिए क्या करेंगे यही मान इस समिक्रण में रखेंगे और जब मान निकालना रहता है के का चाय किसी भी चीज का तो क्या करते हैं इसको भी 0 देखाते हैं अब देखिए इसको भी 0 देखाईए P X equal to कितना हम लोग का X square plus X plus K equal to 0 अब देखिए इसमें मान रखे देंगे X का मान 1 P X is 1, X is 1, X is 1 plus K equal to 0 अब क्या हो जाएगा हम लोग का 1 का square 1 होता है और ये 1 plus K equal to 0 1 1 जूटेगा 2 हो जाएगा 2 plus K equal to 0 K equal to कितना हो जाएगा plus 2 A इधर जाएगा ता क्या हो जाएगा हम लोग का minus 2 ये क्या हो गया हम लोग का N सबर हो गया अब देगे प्रस्ट नमबर आठवा क्या करना है कि थोड़ा से स्पीड बढाएंगे हम लोग अपना और सारे सवाल को अहल करेंगे देखिए इतना और इतना का एक गुड़न खंड क्या X plus A तब सीध कीजिए कि A बराबर N minus Q M minus P इतना सीध करना है पहले क्या करेंगे जो गुड़न खंड राता है छोटा उसको 0 देखाते हैं X plus A बराबर क्या रख देँगे 0 X बराबर क्या निकल जाएगा minus A minus A क्या करना है इसमें भी देखाना है और इसमें भी देखाना है क्या करेंगे हम लोग कि इसको लिखिए समीकरण को X square plus P X plus Q equal to 0 Q 0 देखाएगे क्योंकि इसमें A का मान निकलना है इसलिए 0 देखा रहे हैं देखिए X की जाएपर क्या रखेंगे हम लोग minus A X जापर क्या रखेंगे A X जापर क्या रखेंगे हम लोग minus A plus Q equal to 0 minus A का square क्या होगा minus A का दू बार गुड़ा करेंगे तक क्या हो जाएगा हम लोग इधर समझ लेते हैं minus का square क्या होता है अम लोग का plus होता है या i square मने क्या होता है दो बार गुड़ा यह कितना हम लोगा p minus a plus q equal to 0 minus का minus में गुड़ा होगा plus होगा चाहे minus का i square क्या होता है प्लस होता है डाइरेक्ट भी कर सकते थे a के a में गुड़ा होगा a square और plus का minus में गुड़ा होगा क्या होगा माइनस हम लोग का यह क्या हो जाएगा पी ए पॉलस क्यूं इक्वल टू जीरो अब देखिए क्या करेंगे यहां से ए स्क्वाइर का मान निकाल लेंगे ए स्क्वाइर का मान क्या होगा माइनस है इधर आएगा तो क्या हो जाएगा पॉलस हो जाएगा और यह पॉ यही मान हम लोग इस समीकड में रखेंगे दूसरे समीकड में क्या हो जाएगा हम लोग का इसको पहले 0 देखाते हैं x square plus m x plus 1 equal to 0 x की जब क्या रखेंगे minus a minus a का square plus m गुड़ते minus a plus 1 equal to 0 minus का बर क्या होता है plus a का square कितना होगा a square plus का माननस में गुड़ते होगा minus m a और यह कितना plus 1 equal to 0 अब a square का मान निकाल लेंगे a square का मान लिया कितना निकल जाएगा minus m a इधर आयगा ता plus m a plus 1 है इधर आयगा तकैा होजाईगा माईनस 10 हो जाएगा अब देखिये क्या होजाईगा हम लोग का यह a2 का मान यहां लिया कर रख देंगे अब करेंगे चुकी मान रख रहे हैं यह सवाल पूरा चेंज़ रहा है तो इसलिए चुकी लगाते हैं अब देखिए a2 का मान कितना है हम लोग का पी यह माइनस क्यूं है यहां लिया कर रख देंगे PA-Q equal to MA-N क्या करेंगे A वाला फक्षन एक तरफ करेंगे और बाकी सब एक ओर तो कितना हो जाएक हम लोगगा PA-MA अब देखिए equal to कितना हो जाएक हम लोगगा minus Q minus Q इधर आएगा तो plus Q और minus N अब ये क्या हो जाएक हम लोगगा कि इसमें से A कामन कर लेंगे A कामन करेंगे तो क्या बचेक हम लोगगा P minus Y equal to Q minus Y A equal to क्या निकल जाएगा ये गुणा में है इधर आएगा तो भाग Q minus Y और बटे में क्या हो जाएगा P minus Y अब देखिए क्या करना था यही सिद करना था Y minus Q Y minus P ये तो उल्टा आया Q minus Y आया P minus Y तो कोई भी दीकत नहीं है उल्टा गिया तो इससे कोई दीकत नहीं है क्या करेंगे हम लोग इस थोड़ा सा इसको क्या करेंगे minus 1 से उपर नीचे गुड़ा कर देंगे क्या करने के लिए सवाल अम लोग का सीद करने के लिए minus से उपर गुड़ा करेंगे तो क्या होगा जो minus रहेगा वो plus बन जाएगा और जो plus रहेगा वो minus नीचे भी उसी से गुड़ा करेंगे तो क्या होगा ये सेम से सेम कर जागा फिर वो आई कोचा ना जाएगा अम लोग का तो माइनस से गुड़ा करेंगे जो माइनस में रहेगा वो plus हो जाएगा और जो plus में रहेगा वो minus में ये क्या होगा होगा हम लोग का सीध हो गया लेग देंगे ये ती सीध हो ये approved अब देखिए इसमें क्या करना है कि इतना का गुड़न खंड एक्स प्लस ए है तब एका मान गयात करना है इसको पहले जीरो देखाएंगे एक्स प्लस ए बराबर जीरो एक्स बराबर क्या निकलेगा हम लोग का माइनस ए अब क्या कर देंगे यही मानस समीकड में रख देंगे इस समीकड में और इसको भी 0 देखा देंगे क्यों 0 देखाएंगे क्यों कि जब किसी का मान निकालना रहता है तो 0 देखाएंगे जब सेस्फल निकालना रहेगा तो 0 नहीं देखाएंगे अब क्या कर देंगे, इसको भी जिरु देखा देंगे, almighty x cube plus a x square minus 2 x plus a plus 4 equal to 0 अब देखिए, x की जायप में क्या रखदेंगे, minus a, x की जायप मिनास a more a plus a plus 4 equal to 0 माइनस का गौन क्या होगा और समसंक्त क्या हो समसंसे दो मैंसर आएंगक समसंसंक्त क्या हो गए तो प्लस हो जाएगा a का cube क्या होगा हम लोग का a cube होगा अब देखिए minus का sum sum क्या है तो minus क्या हो जाएगा plus होजएगा plus का plus में गुड़ा होगा plus a a का a square में गुड़ा होगा क्या हो जाएगा a cube अब देखिए minus का minus में गुड़ा होगा क्या हो जाएगा two a में a जोड़ेंगे ता k्या हो जाएगा हम लोगगा three a plus four equal to zero three a equal to kだけा plus four है इधार आएगा ता minus four a equal to kgone प्रस्पोर होजएगा हम लोगगा a equal to निकल जाएगा minus four by three क्योंकि three का गुड़ा है इधार आएगा ता k्या हो जाएगा भाग और यहाई क्या हो जाएगा हम लोगों का इन सबर हो जाएगा अब देखिए प्रस्ट नमर दासवा इसमें भी क्या करना है क्ये कमान निकालना है पहले इसको जिरू देखाएंगे फिर इसको जिरू देखाएंगे और एक्स कमान उसमें ले जाकर रख देंगे कोई भी दीकत नहीं है कोई भी दीकत आ रही है ता आप कमेंट कर सकते हैं और कमेंट करकर आप उसका हल पा सकते हैं देखिए इसको पहले 0 देखाएं क्या कर दिये X कमान निकली X कमान वना गया अब इस समिकरण में रखेंगा और इसको भी 0 देखा देंगे के अक्सी स्क्वाइर माइनस अंडरो 2X प्लस 1 इक्वल टू 0 इसको भी लिख सकते थे PX इक्वल टू ये भी काय कर छोड़ेंगे आप देखिए X की जब क्या रखेंगे 1 X की जब पर रख देंगे 1 K 1 का स्क्वाइर ये X की जब पर 1 प्लस 1 इक्वल टू 0 अब देखिए इसको छोड़ देंगे अब तो क्या करने है इसको छोड़ देंगे क्योंकि K कमान निकलना है अब देखिए कितना हो जाएगा हम लोगा 1 का स्क्वार एक होगा 1 का के में करेंगे तो 1 के 1 नहीं लिखाता है आगे याने K ही रहेगा under 2 का एक में करेंगे तो under 2 ही होगा plus 1 equal to 0 K equal to कितना निकल जाएगा माइनस under 2 है इधार जाएगा तो plus under 2 plus 1 है इधार जाएगा तो क्या जाएगा minus 1 ये क्या होगे अम लोगा 10 बेका N सबर होगे देखिए अब क्या करेंगे सवाल नमबर 11 इसको क्या करना पड़ेगा दो बार माना रखना पड़ेगा और दो समीकरण बनेगा और उसे हल करना पड़ेगा क्या करेंगे पहला एक माना रखेंगे हम लोग कितना x minus 2 बाराबर 0 x minus 2 बाराबर 0 रखेंगे x बाराबर क्या निकलेगा हम लोग का इस सम्हिकरण में रख देंगे देखिए X की जापर 2 रख देंगे 2 का स्क्वाइर A कितना है X की जापर 2 पलस B इक्वल टू 0 इसे कोष्ट में लिख देंगे इसे कोई दीकर ने कोष्ट में नहीं लिखना चाहिए मुझे अब देखिए 2 का स्क्वाइर की इतना होगा 4 हो जाएगा 2 का A में करेंगे तो 2 A हो जाएगा पलस B इक्वल टू 0 4 को उधर कर देंगे 2 A पलस B इक्वल टू माइनस 4 सम्हिकरण नमबर क्या मान जाएगे हम लोग 1 अब देखिए सम्हिकरण नमबर 1 मान जाएगे अब क्या करेंगे इसको 0 देखाएगे 1 माइनस 3 बराबर 0 फिर क्या करेंगे X का मान निकालेंगे और इस सम्हिकरण में रखेंगे X की जाब पर क्या रखेंगे इस बार 3 एक सीजाब पर तीन का स्क्वाइर एक सीजाब पर तीन प्लस बी इक्वल टु जीरू क्यों जीरू देखा रहा है क्योंकि मान निकालना है अगर मान निकालना रहा है तो जीरू देखाते हैं एसे इस पल ग्याद करना रहा है तो जीरू नहीं देखाते हैं अब देखिए इस समीकरण को 0 देखा दिए 3 का square कितना होता है? 9 3 का a में गुड़ा करेंगे तो 3 a plus b equal to 0 अब देखिए 3 a plus b equal to कितना होगे? अम लोग का plus 9 है इधर जाएगा minus 9 समीकरण number 2 अब क्या कर देंगे? कि समीकरण 1 में से समीकरण 2 को घटा देंगे लिखेंगे समीकरण 1 minus समीकरण 2 समीकरण 1 minus समीकरण 2 2 a plus b equal to minus 4 3 a plus b equal to minus 9 घटा रहे हैं तो चीन क्या होगा? बदल जाएगा यह भी plus है यह minus होजेगा यह minus है तक क्या हो जाएगा? प्लस अब देखिए कितना हो जाएगा हम लोग का तो माइनस 3A में से 2A घटेगा तक है अब माइनस प्लस रहता है तो घटता है चाहे माइनस प्लस रहे या प्लस माइनस रहे घटता है और घटकर जो अधिक रहाता है उसका चीन लिखाता है तीन में से दू घटेगा एक होगा एक नहीं लिखाता है यानि ये लिखाएगा जो अधिक है तीन अधिक है ते तीन क्या है क्या है माइनस है अब देखे माइनस बी से प्लस बी क्या होज़ेगा किंसील अब ये क्या न देंगे समी कर अड़ दूसे क्या लिख देंगे समिकर धूर्ण दूसे क्या हम लोगा धिर ये पोलस बी बराबर क्या है माइनस नहीं इसमें एक माना रख देंगे तीन गुरते मानास पाँच एक ज़ए पर minus 5 plus b equal to minus 9 तीन पाचे कितना हो जाएगा minus 15 plus b equal to minus 9 अब कितना हो जाएगा अम लोगका b equal to minus 15 है इधर जाएगा तक्या हो जाएगा plus 15 15 में से नग होटेगा कितना हो जाएगा अम लोगका 9-6-15 यानि 6 बचेगा दू अजिक रहते हैं यानि पलस नहीं लिखाता है बी का मान कितना गया चो यह क्या हो गया दुन अम लोग का इंस बर हो गया कि अब देखिए सवाल नमर 12 क्या हैं अम लोग का की का मान गयत करना है सभी पहदों में जब कि क्या एक X-1 PX का एक गुणन खंड है X-1 को क्या करेंगे पहले 0 देखा देंगे X बराबर क्या निकलेगा हम लोग का 1 क्या कर देंगे सभी समीकरण में रख देंगे X बराबर 1 और समीकरण को क्या कर देंगे 0 देखा देंगे 0 देखाने के बाद क्या हो जाएगा हम लोग का कमान निकल जाएगा देखिए इसमें पहले में हम लोग रख रहे हैं x बरावर 1 और इसे 0 देखा रहे हैं x동 1 देखिए 2 है x동 1 k동 1 ग becomes 1 प्लस अंदर टो इकोल टो 0 क्यों 0 देखा रहा है क्योंकि k का मान निकालना है k का मान का करना है k का मान ग्याद करना है या निकालना है देखिए एक का स्क्वार एक के दू एक में कितना हो जाएगा दू जब मान निकालना नाता है तो इस वाले फक्षन को छोड़ देते हैं के कमे क्या हो जाएगा के पुलस अंडर रूट टू इकोल टू जीरो अब क्या होगा के बराबर हम लोग का ये दोनो प्लस में उधा जाएगा तो क्या हो जाएगा दोनो माइनस में यानि माइनस टू माइनस अंडर रूट टू इसमें से माइनस कामन कर लेंगे कितना हो अब ही लगाएं दस नमबर सवाल सेम टू सेम एकदम वही है इसलिए दस यहां पर लिख दिये हैं यह क्या कीजिएगा आप लोग लगाईएगा और लगाकर इसे हल करके बताईएगा कि सवाल अगर आ रहा है कि नहीं तो आईए अगला सवाल पढ़ते हैं अम लोग अब देखिए छात्रो क्या करना है 13 14 15 17 18 और 20 19 नहीं है इस जैसा यह सारा प्रस्ण क्या है सेस्पल पर्मे पर है सेस्पल पर्मे का मैं एक पूर्ण रूप से वीडियो बनाना चाहता हूं इसलिए ताकि आप लोग को समझ में आए अगर मैं इसी में आप लोग को बता दू स सेस्पल पर्मे तो यह वीडियो हो जाएगी तीन गंटे की जिससे आपको क्या होगा जब 20 मिनुन का वीडियो देखी नहीं पाते है छात्र तो तीन गंटा कहां से देखेंगे तीसको मैं क्या करूंगा सेस्पल पर्मे का अलग से वीडियो बना दूंगा उसको देख वीडियो के तुरंत वीडियो आएगी और सारा प्रस्ण यहीं उसमें रहेगा इसको छोड़कर अलग से प्रस्ण मैं नहीं बताने वाला हो क्योंकि दीकत होगी इसलिए यहीं प्रस्ण बताऊंगा और इस सवाल का अच्छे से रिवीजन कर लिजिएगा अब देखिए इ उन्हाइस नंबर सवाल नहीं है क्योंकि उन्हाइस नंबर सवाल कीया मोंगा अलग है इसलिए उसको मैं बता जहाँ हो इस सारे सवाल को अगले डीयो मैं बताऊंगा शेश्पल पर्मेक इसे साहता से तर देखिए उन्हाइस सवाल तबcip u 29 नमबर सवाल क्या है यादि 2x-1 इतना का एक गुणन खंड हो तो एक कमान गयत किजिए एक कमान क्या होगा हम लोग का ये बताना है कि एक कमान कितना होगा 2x-1 बराबर क्या कर देंगे पहले वाले को 0 देखा देंगे जितना गुणन खंड रहता है छोटे वाले को 0 देखाते हैं 2x बाराबर क्या हो जाएगा 0 देखाकर उसके बाद क्या करते हैं x का मान निकालते हैं x का मान कितना हो जाएगा यानि 2x बाराबर कितना हो जाएगा minus 1 है इधर जाएगा तो plus 1 x बाराबर क्या हो जाएगा हम लोग का 1 by 2 यह क्या निकलेगे अम लोग का X को मान निकलेगे कितना 1 by 2 क्या करेंगे इस समी खरण में रख देंगे और इसे 0 देखा देंगे क्यों 0 देखाएगे क्यूंकि यह कमान निकलना है किसी भी चीज कमान निकलना रहता है तिझ जीरो देखा देते हैं फक्सन को 2 x cube plus a x c square plus 11 x plus a plus 3 equal to 0 अब इसमें माना रखेंगे x c जब पर कितना 1 by 2 x c जब पर क्या रखेंगे 1 by 2 अब देखिए a x c जब क्या रखेंगे 1 by 2 x c जब क्या रखेंगे 1 by 2 plus a plus 3 equal to 0 एक बटा 2 का तीन बार गुड़ा करेंगे तक क्या होगा 1 by 2 गुड़ती एक बटा 2 उपर का ते एक हो जाएगा नीचे क्या हो जाएगा 2 दूना के 4 दूना के 8 2 गुड़ती एक बटा 8 plus 1 का इसक्वार एक होता है 1 का में a 2 का बटा करेंगे तक क्या होगा 4 plus ये कितना हो जाएगा 11 बटा 2 plus कितना हो जाएगा a plus 3 equal to 0 अब देखिए ये कटा देंगे हम लोग क्या हो जाएगा 2 से 8 को कटा देंगे तक 4 1 plus 4 बचा ये तो रफकार ये इतना ये छोटा वाला 1 बटा 4 लिख दिए plus a बटा 4 plus 11 बटा 2 plus a बटा 1 3 बटा 1 equal to 0 क्यों सब का इलसियम ले रहे हैं क्योंकि इस तरह क्या होगा हम लोग का असानी रहेगा 4 4 2 1 1 का इलसियम क्या होगा हम लोग का चारी होगा 4 से 4 में भाग देंगे तो एक बर जाएगा एक का उपरला में गुड़ा करते हैं नीचे वाला से भाग देते हैं जितना बचता उस से उपरला में गुड़ा करते हैं 4 से 4 में भाग देंगे तो 1 बटा 1 का इक में गुड़ा करेंगे तो 1 4 से 4 में भाग देंगे तो दू बार और दू का 11 में गुड़ा करेंगे तो 11 दूना के 22 एक से 4 में भाग देंगे तो 4 बार जाएगा चार का A में गुड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा चार एक से भाग देंगे 4 में तो 4 बार जाएगा और 4 का गुड़ा करेंगे तो 3 में तो कितना हो जाएगा चार अब देखिए 5 एक वल्टू कितना हो जाएगा 35 है इधार आएगा तो माइनस 35 यह बराबर क्या हो जाएगा 5 का गुड़ा है यानि नीचे आएगा तो क्या हो जाएगा अम लोगा भाग 35 बटा में 5 पांच से भाग देगे देंगे तो कितना जाएगा यह बराबर अम लोग का 5 साते 35 यानि यह बराबर कितना निकलेगा अम लोग का माइनस 7 यह क्या हो गया इंस्वर हो गया और इसी के साथ मिलेंगे अम लोग नेस्ट वीडियो में अगर आप इस चैनल को सब्सक सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कर लें वीडियो आंत तक देखें जिससे क्या हो अप लोग का मनोबल डाउन नहों और सवाल लगाने का एक्सपरियेंस बढ़ें अब देखिए